नमस्कार दर्शकों, मैं आर एस अग्निहोत्री आप सबका स्वागत करता हूँ। दर्शकों, आज हम बात करेंगे कर्क राशि वाले जातकों के बारे में। कर्क राशि वालों के लिए कौन सी वो धातु है जिसको धारण करने से जीवन में चल रही समस्याएँ कम हो और तरक्की मिले। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा होते हैं। कुंडली में यदि चंद्रमा कमजोर है तो समझ जाइए कि आपका मन स्थिर नहीं होगा, अस्थिर होगा, विचलित होगा। ऐसे व्यक्ति का मन जो है एक जगह स्थिर नहीं होता है। कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति को मानसिक टेंशन होता है, डिप्रेशन तक में चले जाते हैं। चंद्रमा यदि कमजोर हो तो समझ जाइए कि जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है, क्योंकि जब आपका मन ही नहीं लगता किसी भी काम में तो कोई काम आप सही ढंग से कैसे कर पाएंगे। और यदि आपका राशि स्वामी कमजोर है तो बड़ी समस्याएं पैदा हो सकती है। समस्याएं कुछ भी हो सकती है, स्वास्थ्य से संबंधित भी समस्या हो सकती है, आपको जल्दी जल्दी सर्दी जुकाम कफ वाली प्रॉब्लम हो सकती है, शीत से संबंधित आपको प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर धन से संबंधित आपको समस्या हो सकती है, आपको नौकरी कारोबार व्यापार से संबंधित समस्या हो सकती है, लव मैरिज अरेंज मैरिज से संबंधित आपको समस्या हो सकती है, वैवाहिक जीवन से संबंधित आपको समस्या हो सकती है, आर्थिक स्थिति आपकी खराब हो सकती है, मानसिक स्थिति आपकी खराब हो सकती है, भाग्य आपका साथ नहीं देगा, जितनी आप मेहनत करेंगे आपको सफलता नहीं मिल पाएगी। तो आपको क्या करना है? आपको चंद्रमा को मजबूत करना है। यदि आपने चंद्रमा को मजबूत कर लिया तो काफी हद तक आप देखेंगे कि आपको जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। आपका मन भी स्थिर हो जाएगा, कामकाज में मन लगने लगेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आप तरक्की करने लगेंगे। तो आपको चंद्रमा की जो धातु है वो आपको धारण करना है। चंद्रमा की जो धातु है वो है चांदी, और चांदी की धातु आपको हमेशा जीवन भर धारण करना चाहिए। चंद्रमा की जो धातु है वो है चांदी। चांदी का उपयोग आपको हमेशा के लिए करना चाहिए। अब आप कई प्रकार से उपयोग कर सकते हैं। चांदी के बर्तन को भी उपयोग कर सकते हो खाने पीने के लिए, या फिर आप जो है चांदी का एक छल्ला बनवाइए। राइट हैंड में सबसे जो छोटी वाली उंगली है उसके नाप का एक छल्ला बनवाइए सिंपल। या तो आप अंगूठी भी बनवा सकते हो और उसमें मोती भी धारण कर सकते हो, या आप सिंपल छल्ला बनवाइए राइट हैंड में सबसे छोटी वाली उंगली, कनिष्ठिका उंगली के लिए। यदि आप अंगूठी या छल्ला धारण नहीं करना चाहते तो कड़ा बनवा लीजिए, कड़ा नहीं पहनना चाहते हैं तो आप चैन बनवा लीजिए, इनमें से कुछ भी एक चीज बनवा लीजिए। और बनवा करके रविवार के दिन रात्रि के समय दूध में डुबो करके आप रख दीजिए। अगले दिन सोमवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद उसको निकाल लीजिए धातु को, गंगा जल, स्वच्छ जल किसी से भी धो करके अच्छे से विधिवत पूजन करके कुमकुम, चावल, हल्दी, सिंदूर, फूल, फल, धूप बत्ती, अगरबत्ती सभी से बढ़िया आप जो है पूजन करिए। और पूजन करने के बाद, दीपक दिखाने के बाद आप प्रार्थना करिए जो भी आपके जीवन में समस्या चल रही है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक हजार मंत्र का जप करना है। चंद्रमा के एक हजार मंत्र का जप करना है। मंत्र है ओम सोम सोमाय नमः। इस मंत्र का आप जप करें एक हजार बार। और जप करने के बाद अब जप आप रुद्राक्ष की माला से करें। जप करने के बाद पुनः उस धातु को हाथ में उठा करके प्रार्थना करें और जिसलिए आप धारण करना चाहते हैं वो आप कामना करें और उसको वहीं पर रख दें। इसके बाद शाम के समय, उसी दिन शाम के समय सूर्यास्त के बाद या रात्रि के समय उस धातु को आप धारण कर लें। यदि आपने छल्ला अंगूठी बनवाया है तो सबसे छोटी वाली उंगली राइट हैंड की, और राइट हैंड में कड़ा आप धारण कर सकते हो और गले में चैन भी धारण कर सकते हो। तो ये यदि आपने सोमवार के दिन रात्रि के समय किया तो आपको जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। और ये आप कर सकते हो, जरूर सफलता देखने को आपको मिलेगी। आपका जो राशि स्वामी है, राशिपति है, वो आपका जरूर मजबूत होगा और आपको जबरदस्त सफलता देखने को मिलेगी। करके देखिए। तो दर्शकों, आज बस इतना ही। धन्यवाद।